राज्य शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने अपने घर के बाहर पाँच दिन से धरने पर बैठे सामाजिक कार्यकर्ता किशोर कोडवानी का धरना खत्म करवाया है। इसके साथ ही मंत्री जी ने किशोर कोडवानी को कान्हा सरस्वती नदी के सफाई कार्य में सहयोग देने का आश्वासन भी दिया है। देखिए ये खास रिपोर्ट।
madhya pradesh के कमलनाथ कैबिनेट के युवा मंत्रियों में से एक राज्य शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी अपने मंत्रालय के कई अहम कामों को छोड़कर अचानक indore स्थित अपने निवास पहुंचे। वजह थी अपने बंगले के बाहर बैठे सामाजिक कार्यकर्ता किशोर कोडवानी से मुलाकात करना और उनका धरना खत्म करना। दरअसल indore में कान्हा सरस्वती नदियों की सफाई की लड़ाई लड़ने वाले सामाजिक कार्यकर्ता किशोर कोडवानी पिछले छह महीने से नदी के सफाई का काम रुकने की वजह से परेशान थे, जिसे लेकर वे राज्य शिक्षा और खेल मंत्री जीतू पटवारी के घर के बाहर धरने पर बैठ गए। पाँच दिन धरने पर बैठने के बाद मंत्री पटवारी ने उनका धरना खत्म करवाया। दरअसल विधानसभा सत्र में व्यस्त रहने की वजह से मंत्री पटवारी किशोर कोडवानी से नहीं मिल पाए थे, लेकिन जैसे ही सदन खत्म हुआ वैसे ही मंत्री जी अपने जरूरी काम छोड़कर स्पेशल कोडवानी से मिलने आए और उन्हें सहयोग करने का आश्वासन भी दिया।
नहीं, आश्वासन विषय नहीं है, विषय है जो मुद्दा है। ये शहर की नदियां बचे, नदियों का पुराना स्वरूप आए, यहाँ तो कल कल जल जल बहती हुई जो हमारी नदियां थी उनका वापस स्वरूप बने, तालाब जो बिलावली भी है या पिपलिया पाला भी है अन्य है, उनका वापस एक सौंदर्यीकरण हो, वहाँ की जीवनदायिनी शहर के लिए वो बने। ये इनका मूल जो मुद्दा है वो पॉजिटिव है। तो मैं समझता हूँ कोई सरकार, कोई तंत्र, कोई प्रशासन इस सकारात्मकता में सहयोगी बनेगा। नकारात्मक प्रशासन चलाने वाले लोग नकारात्मक हो सकते हैं, हम तो सकारात्मक हैं।
वहीं मंत्री जी के आश्वासन के बाद कोडवानी कुछ हद तक संतुष्ट नजर आए।
विश्वास तो होना और संतुष्ट होना ये मेरे जन्म कुंडली में नहीं लिखा हुआ, जब तक परिणाम पूरा नहीं हो। ये जरूर है कि मेरा दबाव इस बात का था, डेट डिसाइड हो, मार्च 31 तक पायलट प्रोजेक्ट 30 किलोमीटर का काम संपन्न हो, उसका कोई छोर नहीं बन रहा था। वो इनके दबाव से बन सकता था क्योंकि इनके पास सत्ता है। शासन प्रशासन मेरी बात सुन सकता है, मानना नहीं मानना उसकी मर्जी है, इनके कहने पे मानना उनकी मजबूरी है। वो मोड़ पर आने के लिए मुझे मजबूरी में 5 दिन बैठना पड़ा। जहां तक जीतू भाई का सवाल है तो वो अपने विधानसभा को परिवार मानते हैं, मैं शहर को परिवार मानता हूं। दोनों के सोच, व्यवहार और चरित्र में कहीं अंतर नहीं है। शायद इसीलिए अन्य राजनेताओं की तुलना में इनसे ज्यादा लगाव और जुड़ाव है।
कुल मिलाकर एक तरफ जहां किशोर कोडवानी की जीत हुई, वहीं दूसरी तरफ एक बार फिर ये देखने को मिला कि मंत्री जीतू पटवारी के लिए जनता से जुड़ी समस्याओं का हल करना पहली प्राथमिकता है। Bureau report, MP news, Indore.